साथियों जय हिंद। मैं डॉक्टर संग्राम पाटिल, मैं इंग्लैंड से बात कर रहा हूँ। वैक्सीनेशन शुरू हो गया है भारत में और दिल्ली से जो रेसिडेंट डॉक्टर्स है वहाँ के दो बड़े हॉस्पिटल्स के, उन्होंने कहा है कि हमको जो भारत बायोटेक की वैक्सीन है Covaccine, ये नहीं चाहिए क्योंकि ये इसका फेज़ थ्री ट्रायल ठीक से नहीं हुआ है, कंप्लीट नहीं हुआ है और सेफ्टी एफिकेसी डेटा भी नहीं आया है, तो इन्होंने मना कर दिया है। और ऐसे ही कुछ समाचार अलग-अलग पार्ट्स जो ग्यारह राज्यों में ये वैक्सीन भेजी गई है केंद्र सरकार द्वारा, वहाँ से भी आए हैं। और इस बात के ऊपर ये वीडियो है, ये ज़्यादा से ज़्यादा मेडिकल फील्ड में शेयर कीजिए, जनरल पब्लिक को भी शेयर कीजिए कि इसमें हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर है, स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन, ये खुद एक डॉक्टर है, एक सर्जन है, लेकिन ये कितने दुर्बल व्यक्ति है कि ये शास्त्र विज्ञान क्या होता है, मेडिकल साइंस क्या होता है, इस बात पर ये फिक्स नहीं है और डॉक्टरों के साथ गद्दारी कर रहे हैं और इतनी दुर्बलता दिखा रहे हैं कि उनको पता है कि ये क्या चल रहा है, फेज थ्री में कौन से वैक्सीन आए हैं और कौन से देने चाहिए, कौन से नहीं देने चाहिए, लेकिन ऊपर से जो आदेश आ रहे हैं प्रधानमंत्री से, उसके विरोध में कुछ भी नहीं बोल पा रहे हैं। तो विज्ञान, साइंस, एविडेंस, मेडिकल रिसर्च इनके लिए दुय्यम हो गया है और प्रथम क्या हो गया है प्राइमरी, तो अपनी जो पोस्ट है हेल्थ मिनिस्ट्री की वो बचाए रखो, ऊपर से ऑर्डर लो और बस चुपचाप रहो। तो ये इतना दुर्बल हेल्थ मिनिस्टर है, मुझे शर्म आती है कि ये बताने में कि हमारे देश का हेल्थ मिनिस्टर एक सर्जन है, मॉडर्न मेडिसिन का डॉक्टर है। साथियों, ये वैक्सीन जो है भारत बायोटेक का, मुझे वैक्सीन के खिलाफ कुछ भी नहीं कहना है, मुझे इसके एफिशिएंसी या साइड इफेक्ट्स के बारे में कुछ भी नहीं कहना है, लेकिन इसका जो साइंटिफिक स्टेटस है, रिसर्च स्टेटस, इसके फेज़ वन और फेज़ टू का डेटा रिलीज हुआ था, इसमें ये सेफ है, लेकिन इसकी एफिशिएंसी उस आंकड़ों से क्लियर नहीं होती है। और फेज़ थ्री में जब ये वैक्सीन पूरी तरह से प्रूव हो जाता है कि ये एफिशिएंट है, इसका उसकी उपयुक्तता साबित हो जाती है और सेफ है, ऐसा जब प्रूव हो जाता है तो उसके बाद में ये जनरल पब्लिक में दिया जाना चाहिए। और इसको जो limited use for restricted emergency use ऐसा इसको अप्रूवल दिया है हमारे drug control general of India ने, जिसका समर्थन आईसीएमआर ने किया, हर्षवर्धन जी ने किया और काफ़ी सारे जो हेल्थ मिनिस्ट्री के या आरोग्य विभाग के जो बड़े-बड़े अधिकारी है, हेल्थ अधिकारी, उन्होंने भी किया। ये सब एक दबाव में किया है समर्थन। Restricted use for emergency use सिर्फ बैकअप के लिए अगर ये वैक्सीन है तो आप पहले ही दिन दिल्ली में रेसिडेंट जो डॉक्टर्स हैं मेडिकल कॉलेज के, जो कोरोना वॉरियर्स हैं, उनको क्यों आप बलि का बकरा बना रहे हैं?
उनको आप पहले ही दिन क्यों बैकअप वैक्सीन जिसको डिक्लेयर किया है वो पहले ही दिन क्यों दे रहे हैं? तो ये बिल्कुल गलत है। ये अर्थ ये आरोग्य मंत्री जो है हमारे स्वास्थ्य मंत्री, इनकी दुर्बलता और गद्दारी और झूठेपन का लक्षण है। और दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ये जो आ, सारे जो नेतागण है, मोदी जी से लेकर जो बड़े बड़े जो जो भी सत्तर साल के हैं, साठ पैंसठ साल के ऊपर है, ये लोग हाई रिस्क है। ये भी कोरोना योद्धा है, क्योंकि ये लोगों में जाते हैं, अलग अलग राज्यों में ये मंचों पर बैठते हैं, भीड़ में जाते हैं, इनको लोग आकर मिलते हैं अलग अलग राज्यों के, तो ये भी एट रिस्क लोग हैं। अगर इनको भारत बायोटेक की वैक्सीन देने का इतना ही शौक है तो मोदी जी से क्यों नहीं शुरू किया, हर्षवर्धन जी से क्यों नहीं शुरू किया? उद्घाटन कर दिया वैक्सीन के प्रचार के लिए, उसका प्रसिद्धि उसकी मिलनी चाहिए, इसलिए पुणे में जाके आप ऑक्सफोर्ड की जो वैक्सीन वहाँ पर बन रही है वहाँ पर जाके आए, उसका मीडिया इवेंट कर दिया, आज उद्घाटन का मीडिया इवेंट कर दिया। लेकिन जब वैक्सीन लेने का वक्त आया है तो आप उस भारत बायोटेक के वैक्सीन को जिसको आप डॉक्टर लोगों को दे रहे हैं, रेसिडेंट्स डॉक्टर बेचारे वो अपनी जान जोखिम में डाल के ये कोरोना के पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं, उनको आप ट्रायल न किया हुआ वैक्सीन उन पर ट्रायल कर रहे हो, वो भी उनके मर्जी के खिलाफ। ये बिल्कुल गलत है। और ये ये दर्शाता है कि मोदी जी खुद नहीं लेते हैं ये वैक्सीन, दूसरों को देते हैं, उनके ऊपर ट्रायल कराते हैं, टेस्ट कराते हैं और बाद में फिर कभी लेंगे। तो ये मोदी जी की कायरता, डरपोकगिरी और कॉवर्डनेस दर्शाता है। साथियों, ये बिल्कुल गलत हो रहा है। मुझे भारत बायोटेक वैक्सीन ये एफिशिएंट नहीं है या इसके साइड इफेक्ट्स है, ऐसा बिल्कुल नहीं कहना है। हमारे साइंटिस्ट जो इस पर काम कर रहे हैं भारत के, इनके खिलाफ भी मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। ये वैक्सीन शायद दुनिया के सारे वैक्सीन से बहुत ज़्यादा एफिशिएंट हो सकता है, लेकिन हमें इसका प्रूफ चाहिए, इसका ट्रायल टेस्ट होना चाहिए। ऐसे डॉक्टरों पर और बिना इंफॉर्मेशन दिए लोगों पर उसको स्ट्रेट अवे ट्रायल करना और फिर डिक्लेयर करना कि अगर इससे अगर आपको साइड इफेक्ट आ जाए तो हम मुआवजा देंगे, ये गलत है, अनएथिकल है। मेडिकल रिसर्च, मेडिकल साइंस इसके खिलाफ है। इसलिए मैं अनुरोध करता हूँ मोदी जी से कि वो खुद जाहिर पब्लिक में आकर भारत बायोटेक की Covaccine ले और इससे एक एग्जाम्पल सेट करे ताकि लोगों के दिमाग से, दिल से डर निकले और बाद में फिर ये डॉक्टर्स और जूनियर डॉक्टर जो है इनको ये वैक्सीन दे। और हर्षवर्धन जी से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि अगर आप कुछ बोल नहीं सकते हैं साइंस के सपोर्ट में, मेडिकल एविडेंस के सपोर्ट में, तो आप क्यों स्वास्थ्य मंत्री बने हो? आप रिजाइन क्यों नहीं कर देते हो? आप बहुत हाईली एजुकेटेड हो और ये अनपढ़ कमपढ़ लोगों के ऑर्डर्स पे, उसके दबाव में क्यों झुकते हो आप? हर्षवर्धन जी जाग जाइए और मेडिकल एविडेंस विज्ञान के साथ आइए और इस ये जो सब दबाव तंत्र चल रहा है इसके खिलाफ बोलिए। साथियों, अगर मेरी बात से सहमत है, ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ स्टाफ, कोरोना वॉरियर्स से ये वीडियो शेयर कीजिए और जनरल पब्लिक में भी शेयर कीजिए ताकि लोगों को पता चले कि हमारा स्वास्थ्य मंत्री कितना डरपोक है और दुर्बल है और हमारा प्राइम मिनिस्टर भी कितना डरपोक है। सारे दुनिया के जो प्राइम मिनिस्टर्स है, प्रेसिडेंट है, ये सबसे पहले वैक्सीन ले रहे हैं, लेकिन हमारा प्राइम मिनिस्टर छुप गया है, दूसरों के ऊपर ट्रायल करता है, वो भी डॉक्टरों के ऊपर। जय हिंद साथियों।